नमस्कार आज एक अच्छी खबर क्रिशी से रिलेटेड है और ये सिर्फ को कोई फेक्ट नहीं करता ऐसी खबरें जो कंजूमर हैं जो क्रिशी के उत्पाद को खरीते हैं या तो खादयान कहिए या फिर बाकी चीजों को खरीते हैं उनके लिए भी बहुत ही है इसके साथ साथ कुछ टूरिस्ट के लिए भी इंपोर्टेंट है क्योंकि इस बार ऐसा देखा जा रहा है कि गुलमर्ग में जो जनवरी के महीने में काफी बरभारी होती थी और टूरिस्ट बरभारी का मजा लेते थे वो गाइब सा है कई लोगों को ये सब्द कई दिन सबसे ड्राइस्ट महीन आ रहा उसके अलावा आप अक्टूबर नुवैंबर के महीनों को देखे तो ये भी काफी ड्राइ रहा और मौनसुन का डिले कम बारिस ये सब कई ऐसा फैक्टर थे जो की अलीनो इफेक्ट के कारण पूरे भारत के लोगों को ही नहीं बिश्वग में भी लोगों को फिल करना पड़ा बैसिकली अलीनो इफेक्ट है क्या मतलब अलीनो इफेक्ट ये चीज क्या है तो ऐसा जो ग्लोबल साइंटिस्ट हैं जो इर्वामेंट के लोग हैं जो जिग्रफी के लोग हैं उनका मानना है कि पैसिफिक ओशियन का जब सर्फेस का टेमप्रेचर एक स्पेसिफिक लेवल के ऊपर रहना शुरू हो जाता है तो इस फैक्टर को अलीनो एफेक्ट कहते हैं और ये पूरे के पूरे सिस्टम को जो बातावरन के सिस्टम है जो आईवंडल के सिस्टम है उसको काफी एफेक्ट करता है और जिसका खामियाजा हम लोगों ने देखा है कि इस वार मांसून में बारिश का थोड़ा सा शुरु जो गुलमर्ग में काफी वर्भारी होती है उसको बिल्कुल ही रोक देना और ये अगर लोग बोलेंगे कि इस विडियो में ज्यादा ज्यादा तो टुरिस्ट की बात वरी ऐसा नहीं है आप अगर समझेंगे कि गुलमर्ग एरिया में बोल रहा हूं तो वो इलाका जो है हिम बारिश टुरिस्ट के लिए चीज है बट ठंड और बर्फ कुछ फसलों के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है तो सेव का जिक्र तो हमने कहा कि पकने के लिए बर्फ बारी एक बहुत बड़ा फैक्टर है उसी तरह से नौइमबर से लेके फरवरी की आर जो करेंगा और सब कुछ ऐसा प्लान हो रहा था कि हम एक्सपोर्ट करेंगे एक्सपोर्ट के लिए सब कुछ प्लान हुआ था और सडेन अलीनो एफेक्ट के कारण एक आठ दस दिन में ही यो फैक्टर क्रेट हुआ जिससे कि जो क्रॉप थे गहूं के बहुत ज्यादा और मैं वही कह रहा हूं कि यह वीडियो किसानों के लिए इसा लोगों का फॉकस्ट है जो बहुत बहुत विद्ध हैं उनका कहना है कि अप्रील तक यह शायद खतम हो जाएगा लेकिन यह खतम होने का मतलब ऐसा नहीं है कि भौश में नहीं आएगा अलीनो एफेक्ट को औ कि दो से साथ सालों के बीच में कभी भी फैक्टार्ड होता है बट यह एक अच्छी खबर है किसानों के लिए भी एक अच्छी खबर है जो कंजिमर हैं उनके लिए भी कि अलीनो एफेक्ट मार्च अप्रील के आसपास खतम हो जाएगा खतम होगा तो एक सामाने सा मांसून सुन देखने को मिलेगा तो जो कुछ भी आप खा रहे हैं आपको शायद एक नॉमिनल रेट या एक जो आपका जो आपके खर्च करने के चमता है उसके आसपास मिले बहुत बहुत धन्यवाद